Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 23 ऑफ नवंबर के important current affairs के क्वेश्चंस। इस वीडियो का पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जहां पर आपको जितनी भी वीडियोस हैं चैनल पे सभी के पीडीएफ वहां पे आपको फ्री में प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए गाइस, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं एक मोटिवेशन कोट के साथ। आज देखिए क्या है, lost time is never found again. देखिए, खोया हुआ टाइम कभी वापस नहीं आता। सो टाइम की कीमत को समझें, इसे वेस्ट ना करें, क्योंकि अगर आपने एक टाइम एक बार वेस्ट कर दिया तो आप उसको वापस रिवर्स नहीं कर सकते हैं। तो हमेशा अपने काम को अपने टाइम के अकॉर्डिंग करें, ये नहीं कि काम को कल पर टालते रहें, क्योंकि अगर आप इस तरीके से टालते रहोगे तो वो कभी कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो चलिए इसी के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इज़, कौन सी कंट्री ने सक्सेसफुली टेस्ट किया है एक हाइपरसोनिक मिसाइल फ्रॉम फ्रिगेट का, और उसका नेम है जिरकॉन। कभी-कभी देखिए एग्जाम में ना आप लोगों से मिसाइल का नेम ही पूछ लेते हैं, कंट्री का नाम आप लोगों को दे दिया जाता है। आंसर यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स हो जाएगा रशिया। तो रशिया के द्वारा इस मिसाइल का सक्सेसफुली परीक्षण किया गया है और रशिया ने अपनी खुद के सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय किया है इन लो अर्थ ऑर्बिट में यूजिंग एंटी सैटेलाइट मिसाइल, जिसका नेम है नुडोल। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, इसका नेम यहाँ पे जो एंटी सैटेलाइट मिसाइल है जिससे डिस्ट्रॉय किया गया है उस सैटेलाइट को दूसरी, तो उसका नाम भी पूछ सकते हैं, तो नुडोल उसका नाम है। और सक्सेसफुली परीक्षण जिस मिसाइल का किया गया है वो है जिरकॉन। अच्छा, रशिया की बात आती है तो रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रशिया आपको एक तो एशिया और दूसरा यूरोप, दोनों कॉन्टिनेंट में इसका जो विस्तार मिलेगा। यहाँ पे करेंसी है रूबल और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। तो फ्रेंड्स ये सब बेसिक इन्फॉर्मेशन है, आप लोग इसको ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है friends, which country has entered into a new defence alliance with Britain and United States. फिर देखो हाल ही में कौन से देश ने ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ एक नया रक्षा गठबंधन बनाया है, तो कंट्री का नाम हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, आपने इसके बारे में सुना होगा ए यू के यू एस है ना, ऑकुस, जैसा हम कह सकते हैं ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पैक्ट भी साइन हुआ था ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम और यूएसए के बीच में। ठीक है, तो इस तरीके से आप थोड़ा सा रिमाइंड भी चलेंगे, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले ही मैंने आपको इसके बारे में बताया था। अब देखो यहाँ पे बात आती है कि ये जो डील हुई है, ये जो अलायंस, नया डिफेंस अलायंस साइन हुआ है, ये किसके द्वारा किया गया? तो ऑस्ट्रेलिया के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं पीटर डटन, उन्होंने ज्वाइन किया है यूएस और ब्रिटिश के अपने जो डिप्लोमेट्स हैं उनके साथ उन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है। और इस एग्रीमेंट में उन्होंने क्या किया है, जो राष्ट्र हैं, जो नेशंस हैं, वो अपने बीच में sensitive naval nuclear propulsion information को एक्सचेंज करेंगे। जो भी नौसेना परमाणु प्रणोदन सूचना है उसके आदान प्रदान की अनुमति है, अनुमति वाला ही है ये एक एग्रीमेंट जिसको ऑस्ट्रेलिया ने ब्रिटेन और यूएस के साथ मिलकर किया है। समझ में आया फ्रेंड्स आप लोगों को ये, अ, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? बस आप लोगों को इतना ध्यान रखना है।
इसके बाद देखिए हमारे पास ये है कि जो डील है वो ऑस्ट्रेलिया को हेल्प करेगी 18 महीने का जो सबमरीन प्रोक्यूमेंट है कि किस तरीके से ऑस्ट्रेलिया को पनडुब्बी वो ख़रीद सकती हैं, उसके पूरी स्टडी में, उसकी पूरी कंप्लीट स्टडी में ये जो डील है वो हेल्प करेगी। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की बात आती है तो ये है कैनबरा, इसकी कैपिटल है। ऑस्ट्रेलियन डॉलर यहाँ पे करेंसी है और ऑस्ट्रेलिया का नेशनल स्पोर्ट्स कौन सा है? ऑस्ट्रेलियन रूल्स फुटबॉल। ठीक है फ्रेंड्स, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। Who inaugurated a national workshop on child rights? Friends, यहाँ पूछा गया है कि बाल अधिकार पर राष्ट्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किसने किया है? आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स स्मृति ईरानी। अच्छा, स्मृति ईरानी के पास कौन सी मिनिस्ट्री है? बिल्कुल सही आपने समझा, union minister of women and child development है ये। और इस बाल अधिकार पर जो वर्कशॉप हुई है इसका इनॉग्रेशन भी इन्होंने ही किया है। इसको ऑर्गेनाइज किया है बाय NCPCR के द्वारा और आज़ादी का अमृत महोत्सव का ही एक पार्ट है। इन एक्टिविटीज़ जो इसमें एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज कराई गई है अक्रॉस द कंट्री, उसकी एक थीम भी रखी गई और थीम रखी गई है children ideas right and nutrition. So देखिए यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि इसकी थीम से क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो सिंपली देखिए जो पूरा आप कह लो कि इसको ऑर्गेनाइज़ किया गया है, जो ये पूरी वर्कशॉप हुई है, इसमें बच्चों के आइडियाज़ हो गए, उनके राइट्स क्या क्या हैं, क्या कैसा उनका न्यूट्रिशन होना चाहिए, इस और पूरा का पूरा इसमें ध्यान दिया गया। इसके बाद क्वेश्चन है who laid the foundation stone for setting up the Rani Gaidinliu tribal freedom fighters museum. ये जो संग्रहालय है इसकी स्थापना की आधारशिला किसने रखी है? सो हमें यहाँ पे ये बताना है। आंसर हो जाएगा home minister Amit Shah. Home minister Amit Shah ने अब ये कहाँ पे रखी हुई है? देखो उस एरिया का पर्टिकुलर नाम भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो ये जो म्यूजियम है ना, ये मणिपुर के तामेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में एक विलेज है लुआंगकाओ विलेज, वहाँ इसकी आधारशिला रखी गई है। लुआंगको बर्थ प्लेस है फ्रीडम फाइटर रानी गेद-, गेदिनलियू का, इसलिए इन्हीं के नाम पर ये पूरा का पूरा म्यूजियम है। और इनका जन्म हुआ था 26 जनवरी 1915 में। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, एक तो प्लेस का नेम पूछ सकते हैं आप लोगों से कि कहाँ पे आधारशिला रखी गई है। सेकंड क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं कि किसने रखी है, तो आपका आंसर हो जाएगा होम मिनिस्टर अमित शाह। अच्छा, इनको काफ़ी सारे अवार्ड भी रिसीव हुए हैं ये जो रानी हैं, जैसे इनको आप कह लो इनको पद्म भूषण भी दिया जा चुका है। 1982 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो ये पूछ सकते हैं क्योंकि पद्म भूषण आप लोगों से देखा होगा, पूछ लेते हैं एग्जाम में क्वेश्चन से रिलेटेड। और विवेकानंद सेवा सम्मान ध्यान रखो 1983 अगले साल ही इनको मिला है। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्टैम्प भी इनके नाम से जारी करी थी, कब? 1996 में। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो ये सब बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, ध्यान रखें।
आगे देखिए क्वेश्चन क्या है, who flagged off first ever all India survey on domestic worker. इस पर एक सर्वेक्षण किया गया है और इस सर्वेक्षण को हरी झंडी किसने दिखाई है, यहाँ पे हमसे ये पूछा है। So the answer is friends Bhupendra Yadav. अच्छा, भूपेंद्र यादव के पास भी तो कोई मिनिस्ट्री है? जी हाँ, इनके पास मिनिस्ट्री है लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री। तो इनके द्वारा ही इसको हरी झंडी दिखाई गई है। इसको कंडक्ट किया है बाय लेबर ब्यूरो ने, जो कि चंडीगढ़ में है। इस पूरे सर्वे को उनके द्वारा कंडक्ट किया गया है। इस ओकेज़न पर उन्होंने एक इंस्ट्रक्शन मैन्यू जो है वो मैनुअल रिलीज़ किया है with the question in for all India survey on domestic worker, जिनमें 37 स्टेट और यूटीज़ को कवर किया गया है और लगभग इसमें 742 डिस्ट्रिक्ट को कवर किया गया है। तो एक तरीके से पूरा इंस्ट्रक्शनल मैनुअल है ये, इसके इसी के साथ इन्होंने जो है वो इसको भी रिलीज़ किया है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, ये जो सर्वे है वो डोमेस्टिक वर्कर्स के ऊपर है। किसने इसको जो है वो हरी झंडी दिखाई? भूपेंद्र यादव जी ने। इसको कंडक्ट किसने किया? तो चंडीगढ़ के लेबर ब्यूरो ने इसको कंडक्ट किया है। आगे बढ़ते हैं, which of the following was awarded as the best marine district in the country. सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिले के रूप में किसे सम्मानित किया गया है? Answer is Balasore. Friends Balasore को अवार्ड दिया गया है best marine district in the country. इसी के साथ ध्यान रखो, ये आपको उड़ीसा में मिलेगा। उड़ीसा का डिस्ट्रिक्ट है बालासोर। पहली बार है कि उड़ीसा के किसी डिस्ट्रिक्ट को ये अवार्ड दिया गया। अब इसी के रिलेटेड और भी अवार्ड हैं, जैसे बेस्ट मराइन स्टेट। अभी हमने बात करी थी डिस्ट्रिक्ट की जो कि बालासोर को है। अगर स्टेट पूछेंगे तो वो कौन सा है? Andhra Pradesh. Best inland state award दिया गया है किसको? तेलंगाना को। इनलैंड मतलब ज़मीन से घिरा हुआ स्टेट है, उसको वो किसको मिला है? वो आपका तेलंगाना को मिला है। वहीं मध्य प्रदेश के बालाघाट ने रिसीव किया है बेस्ट इनलैंड डिस्ट्रिक्ट। अभी हमने स्टेट पढ़ा जो कि तेलंगाना था और इनलैंड डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वो है बालाघाट। अब ये सारे के सारे जो अवार्ड दिए हैं वो किसके द्वारा दिए गए हैं? तो परसोत्तम रूपाला जी ने इस अवार्ड को दिया है, जिनके पास fisheries animal husbandry and dairying ministry है। So questions are very important, सिर्फ मेन मेन पॉइंट्स मैंने यहाँ लिए हैं जो एग्जाम से डायरेक्टली क्वेश्चन आपका बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which state government has decided to withdraw the decentralisation and inclusive development for of all regions act. कौन से राज्य ने सभी क्षेत्रों के विकेंद्रीकरण और समावेशी विकास अधिनियम को वापस लेने का निर्णय लिया है? तो आंसर इज आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश ने इन सभी अधिनियमों को वापस लेने का फैसला लिया है। अब देखिए, ये जो एक्ट है, ये जो अधिनियम है, राज्य के तीन राजधानी बनाने का प्रयास करता था और इस कानून को 2020 में पास किया गया था। ठीक है, तो ये जो एक्ट है वो इस्टेब्लिश करने के लिए थे executive, judicial and legislative capital, जो कि विशाखापट्टनम, कुर्नूल और अमरावती थी। इस जो एक्ट है इसको क्या किया गया है, वापस लिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, देखिए वापस लेने का निर्णय किसने लिया है, आंध्र प्रदेश ने, और ये एक्ट तीन कैपिटल्स को क्रिएट करने का प्रयास करता है, ठीक है। अब देखिए बात आती है आंध्र प्रदेश की। सो आंध्र प्रदेश में देखिए अगर हम नेशनल पार्क बात करें तो इंपॉर्टेंट है Shri Venkateswara national park, Rajiv Gandhi national park और पापीकोंडा नेशनल पार्क। यहाँ का famous dam Nagarjuna Sagar dam जो कि कृष्णा रिवर पर है, श्री सेलम डैम ये भी कृष्णा पर है, और इसके अलावा वैसे दो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको तीसरे को याद रखो, पोलावरम डैम जो कि गोदावरी रिवर पर है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट देख लेते हैं। Which company has been awarded the community collaboration award under the Asia corporate excellence. Simply ध्यान रखो कि कम्युनिटी कोलैबोरेशन अवार्ड ये किस कंपनी को दिया गया है, तो आंसर है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसको दिया गया आईओसी को। अब ये यहाँ पे हमें जानना है कि इनको ये अवार्ड क्यों दिया है। देखो जब कोविड का टाइम चल रहा था, कोविड इमरजेंसी चल रही थी, उस दौरान लिक्विड मेडिकल जो ऑक्सीजन है एलएमओ, उसके ट्रांसपोर्टेशन में इन्होंने बहुत अपनी अहम भूमिका निभाई है इस कंपनी के द्वारा, जिसके लिए उनको जो कम्युनिटी कोलैबोरेशन अवार्ड है वो दिया गया है। इंडियन ऑयल जो है वो रैंक करती है 212वें नंबर पर, अगर हम वर्ल्ड की लार्जेस्ट कॉरपोरेशंस की बात करते हैं, 500 जो कंपनीज़ है उसकी लिस्ट में 212वें नंबर पर है। और जो है कौन सी कंपनी है, Indian IOC, Indian oil corporation. इसकी बात करते हैं तो ये ministry of petroleum and natural gas, इस मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है। चलो आप लोगों के लिए क्वेश्चन यहाँ पे आता है, अब ये मिनिस्ट्री तो लिखी है यहाँ पे, लेकिन आप लोग मुझे बताओ कि मिनिस्ट्री है किसके पास। इंडियन ऑयल ब्रांड फिलोसफी इसकी है, पहले इंडियन फिर ऑयल। इट इज़ हेडक्वार्टर, इसका जो हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वो मुंबई में मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, who was awarded the Vir Chakra in an investiture ceremony. देखो हाल ही में अलंकरण समारोह में वीर चक्र से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर इज अभिनंदन वर्धमान। अब इनके बारे में आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, ये पाकिस्तान जब ये पहुंच गए थे उसके बाद बहुत इंडिया की तरफ से बहुत प्रेशर हुआ और उसके बाद इनको पाकिस्तान आर्मी के द्वारा रिलीज़ किया गया, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी ने इनको कैप्चर कर लिया था। तो वर्तमान ने पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन फाइटर एयरक्राफ्ट को मार गिराया था, जो जब 27 फरवरी का वो टाइम था और बाला, बालाकोट एयर स्ट्राइक हुआ था 2019 में, उसके बाद ही 27 फरवरी को उन्होंने इस कार्य को किया गया। और ये श्रीनगर बेस्ड 51 स्क्वाड्रन का भी एक पार्ट है और रिसेंटली इनको, इनके जो एक तरीके से कह लो प्रमोशन हुआ है to the rank of group captain. ठीक है फ्रेंड्स, इनको किस अवार्ड से मिला है सम्मानित? इनको वीर चक्र से सम्मानित किया गया है।
फ्रेंड्स, अगर हम वीर चक्र की बात करते हैं तो ये war time military bravery award है। आपको बहादुरी के लिए अवार्ड दिया जाता है और युद्ध के मैदान में जब आप एनिमी के सामने अपनी वीरता को प्रदर्शित करते हो, आपने जो अपने ब्रेवरी वाले कार्य करे हैं उसके लिए आपको ये अवार्ड दिया जाता है। और ये तीसरा है, it is a third in precedence in war time gallantry award में तीसरा है after Paramvir Chakra and Mahavir Chakra. Okay, तो गैलेंट्री जो अवार्ड्स होते हैं उसमें ये तीसरा हाईएस्ट आप कह लो सम्मान है। इसके बाद है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने शौर्य चक्र, शौर्य चक्र वीरता पुरस्कार किसको प्रदान किया है? तो ये जो अवार्ड दिया गया ये दिया है महेश कुमार भूरे जी को। अब महेश कुमार भूरे जी को क्यों ये अवार्ड दिया गया है? क्योंकि उन्होंने एक ऑपरेशन को लीड किया था। उस ऑपरेशन, ये ऑपरेशन हुआ था 2018 में, जिसमें सिक्स टॉप टेररिस्ट कमांडर्स उसमें मारे गए थे। तो उस ऑपरेशन को उन्होंने लीड किया था, इनकी बहादुरी के लिए ही इनको शौर्य चक्र वीरता सम्मान किया गया है। मेजर ब्यूरे यंग कैप्टन थे इंडियन आर्मी जब वो ऑपरेशन चल रहा था उस दौरान। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ इंपॉर्टेंट और देख लीजिए, जैसे कि शौर्य चक्र दिया गया है मेजर विभूति शंकर डोंडियाल जी को। शौर्य चक्र एक और को मिला है नाइब सूबेदार सोमवीर जी को। कीर्ति चक्र मिला है सापेर प्रकाश जाधव जी को। तो ये जो लिस्ट है ये भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि मद्रास उच्च न्यायालय की एक्टिंग चीफ जस्टिस किसे अपॉइंट, किसने इसके रूप में शपथ ली है? आंसर इज मुनीश्वर नाथ भंडारी जी ने। सो इन्होंने मद्रास उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है और इनको अपॉइंट किया गया है जब जो जस्टिस संजीव बनर्जी थी उनको मेघालय में ट्रांसफ़र किया गया, उसके बाद इनको अपॉइंट किया गया है। तमिलनाडु के गवर्नर आर एन रवि जी के द्वारा इनको उनके पद की शपथ दिलाई गई। सो क्लियर हो गया फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। The Indian contingent bagged how many medals at the Uganda para badminton international event? कितने जो है वो पदक यहाँ पर भारत ने जीते हैं? आंसर हो जाएगा टोटल 47 पदक जीते हैं, जिसमें अगर हम बात करें 16 गोल्ड हैं, 14 सिल्वर हैं और 17 ब्रॉन्ज है। गोल्ड मतलब आपका स्वर्ण पदक हो गया, सिल्वर आपका हो गया आपका रजत पदक और ब्रॉन्ज मेडल हो गया आपका कांस्य पदक। ओके फ्रेंड्स, जिसमें पलक कोहली, अबू हुबाइदा, अमू मोहन, इन्होंने दो गोल्ड जीते हैं और एक सिल्वर ईच जीते हैं। मनासी मानसी जोशी के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया है women single S L three event में। प्रमोद भगत ने सिल्वर मेडल के साथ फिनिश किया है मेंस के single S L three event में। तो वैसे टोटल इतना ज़्यादा नेम इतने नहीं पूछने जाएंगे एग्जाम में, बस टोटल मेडल ध्यान रखो कितने गोल्ड मिले, सिल्वर मिले, ब्रॉन्ज मिले।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन है हमारा, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने किसे अपॉइंट किया है as a interim chief executive officer on a permanent basis, किससे अपॉइंट किया गया है? तो फ्रेंड्स आंसर देखिए हो जाएगा यहाँ पे जॉफ एलार्डिस, इनको अपॉइंट किया गया है। इनका नेम ध्यान रखिएगा आप लोग। और अगर हम बात करें यहाँ आईसीसी की, देखो आईसीसी गवर्न करती है क्रिकेट को, ठीक है, वर्ल्ड लेवल पे। सब इसकी शुरुआत हुई थी 1909 में, तब इसका नाम था इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। उस टाइम पे इसको इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं कहते थे और ये रिप्रेजेंटेटिव थे इसके ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका। उसके बाद इसका 1965 में नाम चेंज हुआ, इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस हुआ। अब जो नाम है इसका इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, वो पड़ा था 1987 में। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट छोटे छोटे पॉइंट है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। इसके बाद है फार्मूला वन अभी रेस हुई है Qatar formula Qatar formula one grand prix, ये किसने जीती है? तो वे मर्सिडीज़ के रेसर हैं लुइस हैमिल्टन, जिनके द्वारा ये विक्ट्री हासिल करी गई। इसी में जो मैक्स वर्स्टैपेन है वो सेकंड प्लेस पर रहे और जो मतलब आप लोग इतना ध्यान रखो। और अगर हम बात करते हैं हैमिल्टन की, तो इस सीज़न की इनकी ये सेवेंथ विन है, सेवेंथ जीत है। और ओवरऑल बात करें तो ये इनकी एक सौ दोवीं जीत है। और ये मैंने आपको बता दें मैक्स वर्स्टैपेन ने सेकंड प्लेस के लिए फिनिश किया। इसके बाद है in badminton, who clinched the Indonesia Masters badminton tournament men single title. तो इसमें पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा केंटो मोमोतो। केंटो मोमोतो जो है वो वर्ल्ड नंबर वन जापान के प्लेयर हैं, बैडमिंटन प्लेयर हैं और इन्होंने मेन सिंगल का टाइटल जो है वो जीता है। यही बात करते हैं वुमेन सिंगल का टाइटल जापान की ही अकेन यामागुची ने जीता है। सिर्फ ध्यान रखो इनका नेम आप लोग और इनके कंट्री भी ध्यान रख लो, पूछ लेते हैं। अगर हम बात करते हैं वुमेन डबल्स की, उसमें जापान की एक तो है मात्सुयामा नामी, सेकंड है शिदा चिहारू, जिन्होंने वुमेन्स डबल जीता। मेंस डबल जीता है जापान के होकी ताकुरो और कोबायाशी यूको ने। ठीक है, इतना ध्यान रखो, सिंगल्स वैसे ज़्यादातर पूछे जाते हैं एग्जाम में, डबल्स की पूछने के चांसेस थोड़े कम होते हैं, बट फिर भी वुमेन डबल्स और मेंस डबल्स का आप लोग ज़रूर ध्यान रखो। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब हम रिवीजन करते हैं जो हम लोगों ने कल क्वेश्चंस पढ़े थे। पहला है, पहली वुमेन जिनको प्रेसिडेंशियल पावर मिली है यूएस में, उनका नाम क्या है? तो आप सभी को पता है कमला हैरिस, जो कि पहली वुमेन वाइस प्रेसिडेंट है यूएसए की। इसके बाद है वर्ल्ड एक्सपो, ये कौन से शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो ये दुबई में आयोजित किया जा रहा है। इसके बाद है Indira Gandhi peace prize for peace, ये किस ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया है? ऑर्गेनाइजेशन का नाम है प्रथम। इसके बाद है नेक्स्ट, फूड कॉरपोरेशन और कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने डेवलप किया है अपना पहला state of art laboratory for in house testing of food grain sample, कौन से शहर में? शहर का जो नाम है वो है गुरुग्राम। इसके बाद है फ्रेंड्स देखिए, कौन सी स्टेट है जिसने पहली रैंक सिक्योर करी है among police forces of the country? तो अगर हम बात करें पहली रैंक हासिल करने वाला स्टेट कौन सा है? Andhra Pradesh. Next one is Jitendra Singh ने लॉन्च किया है first of its kind world का most sophisticated MRI facility. ये एमआरआई फैसिलिटी हरियाणा में इसका शुभारंभ किया गया। अगला है एस्ट्रोनॉमर कौन से शहर के हैं जिन्होंने आठ स्टार्स को डिस्कवर किया है जो कि सन से भी ज़्यादा हॉटर हैं, और ये एस्ट्रोनॉमर कहाँ से हैं? पुणे से हैं। अगला है क्लीनेस्ट सिटी, पांचवी बार किसने इसका दर्जा हासिल किया है? तो इंदौर को मिला है। इसी में सूरत सेकंड प्लेस पर रहा है और आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा थर्ड प्लेस पर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं स्टेट चाइल्ड पॉलिसी ये किसने शुरू करी है? ये लॉन्च करी है तमिलनाडु ने। जॉब मेला फॉर वुमेंस के लिए कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने इसको ऑर्गेनाइज़ किया है, किसने ऑर्गेनाइज़ किया है? तो फ्रेंड्स हैदराबाद की पुलिस ने इसको ऑर्गेनाइज़ किया। इसके बाद है बारहवां Manipur state award for literature किसे मिला है? बैरियल थांगा को। इनकी बुक थी एई अमाड़ी अडुगी टाट को चलिए इस तरीके का नाम था उसके लिए। Prestigious life time achievement award मिला है प्रकाश पादुकोण जी को। अगला है किसने अपना पहले नोवेल से शुरुआत करी, इसका नेम है लाल सलाम। तो ये है स्मृति जुबिन ईरानी के द्वारा ये नोवेल लिखा गया। नेक्स्ट है 2021 का kids right international children's peace prize मिला है विहान एंड नान को। तो ये थे हमारे क्वेश्चंस। आप लोगों से कल पूछा गया था, देखिए गंगा पासेस होती है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल के थ्रू ये निकल जाती है। इसके बाद इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड फेयर इसको इनॉग्रेट किया है पीयूष गोयल जी ने, जिनके पास commerce, trade and industry ministry है। उसके बाद पूछा था कि कौन सी कंट्री है जिसने स्टेबलाइज किया है पहला non profit city in the world, answer is Saudi Arabia. तो आज के कमेंट देखते हैं, रघुवीर Singh, Suhail Sofi, Satyajit Mohan, very good friends. ऐसे ही आप लोग कमेंट ज़रूर करते रहें। आज क्वेश्चन सीखे क्या है पक्के डिक्लेरेशन, ये किस राज्य के कैबिनेट ने अडॉप्ट किया। सेकंड है बाय विच बिल, मतलब सरकार वार्षिक राजस्व ग्रहण संग्रहण का जो प्रस्ताव है वो किस विधेयक के द्वारा प्रस्तुत करती है। सो उसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करती हूँ कि ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। आप लोगों से मुलाकात होगी अनदर वीडियो में। ध्यान रखें अपना, स्वस्थ रहें, खुश रहें, पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। Thank you.